Hello friends, good evening. मेरा नाम है जाबिर, आप देख रहे हैं Jabir Medical Help. कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम एलसेफ नोवो 500 mg के बारे में बात करने वाले हैं। कैप्सूल का नाम है एलसेफ नोवो 500 mg और इसका कंपोजिशन रहता है cephalexin capsule ip। ये दो दस कैप्सूल की पैकिंग आता है। इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे, composition, uses, price, dose, side effect, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक एस्ट्रोनट है, सबको जानेंगे तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, कैप्सूल का नाम है एलसेफ नोवो और ये दस कैप्सूल की पैकिंग आती है। आप देख सकते हैं इस तरह के कलर में आता है और इसकी कीमत रहती है एक सौ इकतीस रुपये बाईस पैसा। और इस इस ये एल्कम लेबोरेटरीज लिमिटेड कंपनी का अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है। इसका कंपोजिशन रहता है cephalexin capsule. तो cephalexin capsule एक तरह का एंटीबायोटिक है, हाई एंटीबायोटिक में इसका नाम आता है। तो cephalexin capsule वैसे तो सेफ कैप्सूल है, आ, ये एक तरह का एंटीबायोटिक है। इसको स्पेशली डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं निमोनिया, सर्दी, खांसी, बुखार को ठीक करने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जिन लोगों को इसको जेंट्स लेडीज़ कोई भी इस्तेमाल में ला सकता है। इसको लाने से पहले डॉक्टर्स की सलाह लेनी पड़ती है, क्योंकि इसके खाने के बाद कुछ लोगों का साइड इफेक्ट भी होता है, तो डॉक्टर से कंसल्ट लेना ज़रूरी होता है। निमोनिया में, सर्दियों में निमोनिया हो जाना, सर्दी लग जाना, खांसी हो जाना, बुखार हो जाना, स्किन इन्फेक्शन हो जाना, तो इस इन सब स्थिति में इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। इस पाँच सौ एम जी को लेने के लिए कम से कम अठारह बीस साल की उम्र होनी चाहिए। इसके इससे कम ढाई सौ एम जी में भी छोटे बच्चों के लिए ढाई सौ एम जी में ये आता है। आपके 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 रोग के हिसाब से आपको डॉक्टर इसकी डोज बताता है। तो बच्चों को ढाई सौ एम जी में दिया जाता है, बड़ों को पाँच सौ एम जी में दिया जाता है। इसके साथ साथ ये यूरिन इन्फेक्शन, फोड़ा फुंसी, घाव, पुरानी खांसी, फेफड़ों में सूजन, हड्डी में सूजन, इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ जाना, टाइफाइड, सोजस आदि को ठीक करने में बहुत ही मदद करता है। ये स्पेशली अस्थमेटिक पेशेंट को भी दिया जाता है, जिन लोगों को फेफड़ों की एलर्जी हो, फेफड़ों में सूजन हो, फे, फेफड़ों में बलगम जमा हुआ हो, खांसी हो, जुकाम हो, तो उन सभी कंडीशन में भी इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। तो फ्रेंड्स, कंपोजिशन मैंने बता दिया, यूजेस मैंने बता दिया, डोज आपका डॉक्टर ही इसको बताता है आपके हिसाब से। इसको खाना खाने के बाद में लेना चाहिए, खाली पेट इसको नहीं लेना चाहिए। और इसको आपको ये नज़दीकी मेडिकल कम्युनिटी से आपको आसानी से मिल जाता है। एल्कम कंपनी का अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट है, लेकिन आपको डिस्काउंट में आसानी से मेडिकल कम्युनिटी से आसानी से मिल जाएगा। साइड इफेक्ट की भी बात कर लेते हैं। इसको खाने के बाद बॉडी रिएक्शन हो सकता है, हेडेक हो सकती है, लूज मोशन हो सकता है, डायरिया हो सकता है। तो ये इसके साइड इफेक्ट हैं। इसको सिर्फ डॉक्टर से, डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल में लाया जाता है। बिना डॉक्टर की सलाह से आप इसको सेल्फ सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दवाई लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए, दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए, कृपया सेल्फ मेडिकेशन ना करें। दवाई का कोर्स पूरा करना चाहिए, बच्चों के पहुँच से दवा दूर रखनी चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ अच्छे से दे दूंगा, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। बाकी कुछ रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.
Allopathic और आयुर्वेदिक दवाइयों की संपूर्ण जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब।